राजेश एक ऑटो रिक्शा चलाता था। परिवार में उसकी पत्नी शोभा और दो बच्चे, निशा और रिंकू थे। राजेश का बड़ा भाई राजेंद्र अच्छे पैसे वाला था, क्योंकि राजेंद्र की पत्नी उमा के मायके वाले बहुत अमीर थे और उमा अपने परिवार में इकलौती बेटी थी। वो राजेंद्र की पैसों के मामले में शुरू से ही मदद करते आ रहे थे। इसी वजह से राजेंद्र ने अपना एक अच्छा बिज़नेस खोल रखा था। राजेंद्र की बेटी आयशा को अपनी अमीरी का बहुत घमंड था, इसलिए वो अपने माता पिता की तरह बहुत अकड़ में रहती थी। आयशा की शादी होने वाली थी। राजेश अपनी पत्नी शोभा के साथ राजेंद्र के घर गया ताकि वो भी शादी की तैयारियों में अपना कुछ सहयोग दे सके।
भैया भाभी आ, मेरे लायक कोई काम हो तो बता देना। मैं जानता हूँ बेटी की शादी में कितनी तैयारियाँ करनी होती हैं। काम तो सारे हो ही गए हैं, बस तुम अपना देख लो, थोड़ी शॉपिंग वगैरह अच्छी कर लेना। आयशा के ससुराल वाले काफ़ी रिच और हाईफाई हैं, तो तुम तो आयशा के सगे चाचा हो, तुम्हें शादी में हमारे साथ ही रहना है।
देखो शोभा, ढंग के कपड़े पहनना, पता चले सबके बीच बदनामी हो जाए। तुम दोनों आयशा के चाचा चाची हो, ये बात सब जानते हैं। कहो तो मेरे पास कुछ पुरानी साड़ियाँ पड़ी हैं, मैं उसमें से ही तुम्हें दे देती हूँ। मेरी पुरानी साड़ियाँ भी महँगी से महँगी हैं। नहीं नहीं भाभी, साड़ी तो मेरे पास है, मैंने खरीद ली थी। आप चिंता मत करो, आयशा की शादी में हमारी वजह से कोई परेशानी नहीं होगी। और हाँ चाचा, ऐसा ना हो कि तुम अपना ऑटो लेकर यहाँ आ जाओ। ऑटो में बैठकर शादी में मत आना, सबके बीच में मेरी हँसी उड़ जाएगी। सब लोग तो यही कहेंगे कि मेरे चाचा गरीब हैं और ऑटो रिक्शा चलाते हैं। बिल्कुल नहीं।
हाँ हाँ बिल्कुल नहीं। एक काम करना राजेश, उस दिन मैं तुम्हें अपनी गाड़ी भिजवा दूँगा। तुम और शोभा बच्चों के साथ गाड़ी में सीधा शादी वाली जगह पहुँच जाना।
उस दिन राजेश की गरीबी का खूब मज़ाक उड़ा। इतना अपमान कि राजेश और शोभा शर्मसार होकर घर आ गए। उनका बिल्कुल मन नहीं था कि वो अपनी भतीजी की शादी में शामिल हो, पर सगे रिश्तेदारों में शादी थी तो उन्हें शादी में शामिल तो होना ही था। धीरे धीरे शादी का दिन नज़दीक आ गया। आयशा ने शादी से एक दिन पहले ही सगाई का फ़ंक्शन रखा था। उसने वहाँ भी अपने चाचा चाची का बिल्कुल भी मान सम्मान नहीं किया। चाचा, मैंने आपको बोला था ना कि आप अपने ऑटो रिक्शा में मत आना। आप सगाई के फ़ंक्शन में ऑटो रिक्शा में आ गए हो। पता है मेरी कितनी बदनामी हुई है। अब मैं तो कहूँगी कि कल आप शादी में आओ ही मत।
आयशा बिल्कुल ठीक कह रही है राजेश। हमने तुम्हें मना किया था ना कि तुम ऑटो रिक्शा में कोई भी फ़ंक्शन अटेंड नहीं करोगे। राजेंद्र भैया, आपने गाड़ी भेजी नहीं। हम काफ़ी देर तक वेट कर रहे थे। हमें लगा सगाई के फ़ंक्शन में देर ना हो जाए, इस वजह से मैं अपना ऑटो रिक्शा ही ले आया। पर किसी को पता नहीं चला। मैंने ऑटो रिक्शा यहाँ से थोड़ी दूर गली में ही लगाया है। वहाँ से हम पैदल आए थे, ताकि किसी को शक ना हो। चलो ठीक है, अब सगाई का समय हो रहा है, मेहमान आने शुरू हो गए हैं, इसलिए सब लोग बाहर चलो।
सब लोग बाहर चले जाते हैं। शोभा की आंखों में आंसू थे। राजेश का मन भी बहुत खराब था। इतना ज्यादा अपमान सहकर वो वहां रुकना नहीं चाहते थे, पर मेहमान उन्हें वहां देख चुके थे, इसलिए वो फंक्शन पूरा होने तक रुके रहे। अगले दिन शादी थी। राजेश और शोभा का शादी में जाने का बिल्कुल भी मन नहीं था। रात के आठ बजे तक शोभा और राजेश तैयार नहीं हुए थे। तभी आयशा का फोन आ जाता है।
आयशा बिटिया का फोन आ रहा है। अ, हाँ अ, हेलो हाँ आयशा।
चाचा घर पर कोई भी फोन नहीं उठा रहा है। मैं पार्लर में थी, मैं रेडी हो चुकी हूँ, पर यहाँ बहुत जाम लगा हुआ है। ड्राइवर बहुत देर का मुझे लेने के लिए निकला हुआ है, पर अभी तक यहाँ नहीं पहुंचा है। मेरी उससे फोन पर बात हुई है, वो बोल रहा है कि जाम की वजह से उसे यहाँ ब्यूटी पार्लर तक पहुंचने में एक घंटा और लग जाएगा। मुझे नहीं लगता कि मैं समय से पहुंच पाऊंगी। मैं बहुत परेशान हो रही हूँ चाचा, कुछ करो।
चिंता मत करो आयशा बेटी, मैं कुछ करता हूं। शोभा, तुम बच्चों को लेकर शादी वाली जगह पर पहुंचो और भैया भाभी को सारी बात कह देना। बोलना मैं आयशा को लेकर ही पहुंच रहा हूं, वो बेचारे भी टेंशन में होंगे।
शोभा बच्चों के साथ शादी की जगह पर पहुंचती है और राजेंद्र और उमा को सारी बात बता देती है। राजेश ऑटो रिक्शा चलाता था, इसी वजह से उसे शहर की सभी छोटी बड़ी गलियों के बारे में पता था। राजेश उन रास्तों से ब्यूटी पार्लर तक पहुंच रहा था जिन रास्तों पर जाम कम था। अगले आधे घंटे में ही राजेश ब्यूटी पार्लर पहुंच गया। चाचा, आप इतनी जल्दी आ भी गए, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा। अभी आधा घंटा पहले ही तो मेरी आपसे बात हुई थी।
आयशा बिटिया, मुझे शहर की हर गली का पता है, मैं शॉर्टकट रास्ते से ऑटो लेकर पहुंच गया।
अंकल जी, आप ऑटो रिक्शा चलाते हैं? हाँ, मेरे चाचा ऑटो रिक्शा चलाते हैं, तभी तो देखो आधे घंटे में यहाँ तक पहुंच गए। जो काम महंगी से महंगी गाड़ी नहीं कर पाई, वो काम चाचा की ऑटो रिक्शा ने कर दिया। आशा, तुम बहुत लकी हो जो तुम्हें इतने अच्छे चाचा मिले। और हाँ, शादी की सारी फोटोज मुझे भेज देना। आयशा राजेश के ऑटो में बैठ जाती है। राजेश गलियों में से बहुत सावधानी के साथ ऑटो रिक्शा ले जा रहा था। आयशा की आंखों में शर्मिंदगी थी। वो अपने जिस चाचा की हमेशा बेइज्जती करती रही, एक ऑटो रिक्शा वाला कहकर हमेशा उनका अपमान करती रही, आज उन्हीं चाचा के ऑटो रिक्शा में तैयार होकर वो अब शादी के मंडप में पहुंच रही थी। शुक्र है भगवान का कि तुम समय पर आ गई। बारात बस दरवाजे पर आने ही वाली है। मम्मी, आज मैं समय पर पहुंच पाई हूँ तो सिर्फ और सिर्फ चाचा की वजह से। अगर चाचा अपना ऑटो रिक्शा ना लाते तो पता नहीं मैं शादी के मंडप तक कैसे पहुंचती। ड्राइवर तो अभी भी जाम में फंसा हुआ है।
अ, मेरे भाई, तूने सचमुच अपने भाई होने का फर्ज निभाया है। भैया, आयशा मेरी अपनी बेटी है, मेरी अपनी भतीजी, और मेरी बेटी की शादी में मैं भला कोई दिक्कत कैसे आने दे सकता था।
कुछ देर बाद बारात आ जाती है। राजेंद्र और उमा चाचा की मिलनी में राजेश को सम्मान के साथ आगे खड़ा करते हैं। सब कुछ ठीक हो गया। दोनों परिवारों में उस दिन अमीरी और गरीबी का कोई फर्क नहीं था। आयशा की शादी खूब धूमधाम से होती है और वो अपने ससुराल विदा होती है। उस दिन सचमुच उसकी आंखों में अपने चाचा और उनके परिवार के लिए बहुत अपनापन था।
मानसी एक आठ साल की छोटी बच्ची जिसके मम्मी पापा दोनों नहीं थे। वो अपने चाचा चाची के साथ रहती थी। मानसी, ओ मानसी, अभी तक तेरे से झाड़ू नहीं लगी और देख बारिश हो रही है, जाकर छत से सारे कपड़े भी उतार कर ला। अभी लाती हूँ चाची, बारिश बहुत तेज हो रही है, क्या करूँ, जल्दी जल्दी कपड़े उतार लेती हूँ, नहीं तो चाची फिर मारेंगी। दीपा बिटिया, ये ले तेरा दूध, वो भी बादाम वाला, गरम गरम पी ले, बारिश का मौसम है। चाची कपड़े उतार कर रख दिए हैं, मुझे भूख लगी है, कुछ खा लूं? पहले बाजार जाकर ये सामान लाला की दुकान से लेकर आ, फिर कुछ खाना। चाची बारिश बहुत तेज हो रही है, कुछ देर बाद चली जाऊं? बारिश इतनी तेज भी नहीं है जो तू बह जाएगी, चुपचाप लेकर आ सामान। मानसी तेज बारिश में सामान खरीदने चली जाती है और बुरी तरह भीग जाती है। ये क्या, पूरी चीनी बारिश में भिगो दी, अब तू नहीं बचेगी मेरे हाथों से। सुधा मानसी को थप्पड़ पर थप्पड़ मार रही थी। आंखों की अंधी, तुझे दिखाई नहीं दिया क्या चीनी भीग रही है? आज तुझे खाने को कुछ नहीं मिलेगा, रह भूखी।
अरे अरे सुधा, इतना क्यों मार रही हो? पागल हो क्या? छोड़ो इसे, चीनी ही तो भीगी है और आ जाएगी।
तुम चुप रहो, पैसे पेड़ पर नहीं लटक रहे जो ये चीजों का नुकसान कर देती है। चल बाहर बारिश में भीग, यही तेरी सजा है। सुधा मानसी को घर के बाहर बारिश में भीगने के लिए खड़ा कर देती है। बहुत बहुत ठंड लग रही है चाची, मुझे अंदर आने दो ना। अब, अब ऐसी अब ऐसी गलती दोबारा नहीं करूंगी।
सुधा बच्ची है, अंदर आने दो, नहीं करेगी दोबारा।
एक काम करो, तुम इसे घर के अंदर ले आओ, मैं घर छोड़कर दीपा को लेकर मायके चली जाती हूँ। किशोर चुप होकर कमरे में चला जाता है। तकरीबन एक घंटे बाद, दीपा जा बोल दे मानसी को अंदर आकर बर्तन करेगी, सारे बर्तन जूठे पड़े हैं। मानसी, मम्मी बोल रही है अंदर आकर बर्तन धो ले। मानसी भीगे हुए कपड़ों में बर्तन धोने लगती है। भूखी प्यासी मानसी घर का सारा काम करती है। सुधा मानसी पर बहुत अत्याचार करती थी। एक दिन, हाँ भैया, मेरे पति काम से बाहर जा रहे हैं, पीछे से ये काम हो जाना चाहिए।
ठीक है, मैं समय पर पहुंच जाऊंगा।
किशोर किसी काम से शहर से बाहर चला जाता है। मानसी बेटा, चल तुझे बाजार से नई चप्पल दिला लाऊं, टूटी हुई चप्पल में घूम रही है। चाची, मेरे लिए नई चप्पल? ठीक है, मैं चलती हूँ। सुधा मानसी और दीपा के साथ बाजार जाती है। मानसी, तू यहाँ बैठकर चप्पल देख। भैया दिखाना जरा चप्पल। मानसी, मैं जरा दीपा को सामने की दुकान से पानी की बोतल दिलाकर आती हूँ। सुधा मानसी को चप्पल की दुकान पर छोड़ जाती है। दुकानदार दूसरे ग्राहकों में व्यस्त हो जाता है। तभी,
बेटा आपका नाम मानसी है ना? आ, आपकी चाची ने मुझे भेजा है, उन्हें घर जाना पड़ा, आ, वो मुझे तुम्हें घर छोड़ने को बोल गई हैं। आओ तुम्हें घर छोड़ देता हूं।
अंकल, ये तो मेरे घर का रास्ता नहीं है, आप मुझे कहाँ ले जा रहे हो?
ये रास्ता भी घर की ओर ही जाता है, जहाँ से ले जा रहा हूँ, चुपचाप चल।
मानसी व्यक्ति के हाथ पर काट कर हाथ छुड़ाकर भागती है।
ए, रुक जरा, ए, भागती कहाँ है? ए!
व्यक्ति मानसी का पीछा करता है। मानसी रोती हुई तेजी से भागती है। भागते भागते अचानक, आंटी, वो अंकल मेरे पीछे पड़े हैं, मुझे अपने साथ ले जा रहे हैं आंटी। डरो नहीं बेटा।
अरे अब क्या करूं, ये लड़की तो गायब हो गई। मैडम, वो लड़की तो हाथ छुड़ा कर भाग गई। कैसी लड़की को पकड़ने के लिए तुमने बोला? मेरे पैसे वापस करो, जितने भी मैंने तुम्हें दिए हैं।
लड़की को तुम संभाल नहीं सके, इसमें मेरी क्या गलती है? कोई पैसे वापस नहीं मिलेंगे। सुधा ने मानसी को उस व्यक्ति को बेच दिया था और उसके बदले पांच लाख रुपए लिए थे। उधर मानसी जिस महिला से टकराती है उनका नाम कौशल्या देवी था। मानसी डरी हुई थी तो वो उसे अपने साथ ले आई। आओ बेटा अंदर आओ, डरो नहीं। माला, गुड़िया के लिए पानी लेकर आओ और कुछ खाने को भी। ये लो दीदी, ये कौन है? मैं बाजार से निकली तो ये बच्ची किसी आदमी से डरकर भाग रही थी और मेरे से टकरा गई। मानसी जब खाना खा लेती है तब, बेटी तुम्हारा नाम क्या है? आंटी मेरा नाम मानसी है। मेरी चाची मुझे बाजार में अकेला छोड़कर चली गई और उन गंदे अंकल ने बोला कि वो मुझे घर छोड़ देंगे, पर वो अंकल मुझे कहीं और ले जाने लगे थे। <laughs> मानसी रोते हुए कौशल्या को सारी बात बताती है। तुम यहाँ पर बिल्कुल मत घबराओ मानसी, अब तुम यहीं रहो, यहाँ तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं। माला मानसी की भी सभी बच्चों के साथ रुकने की व्यवस्था कर दो, ये अब हमारे अनाथ आश्रम में ही रहेगी। कौशल्या एक छोटा सा अनाथ आश्रम चलाती थी और मजबूर बच्चों की सहायता करती थी। उधर जब किशोर वापस आता है तो वो घर पर मानसी को नहीं पाता। किशोर सुधा से पूछता है,
सुधा, मानसी दिखाई नहीं दे रही, कहाँ गई है?
यहीं कहीं होगी। किशोर कमरे में चला जाता है, तभी सुधा को व्यक्ति का फोन आता है। दूसरे फोन पर किशोर दोनों के बीच की सारी बात सुन लेता है।
शायद तुम जानती नहीं हो, कल्लू से पूरे एरिया में नाम से ही लोग डर जाते हैं। मुझ जैसे गुंडे से पंगा लिया है तुमने।
देखो कल्लू, धीरे बोलो, मेरे पति वापस आ गए हैं। वो तुम्हारी आवाज सुनेंगे तो हम दोनों जेल में जाएंगे। मानसी के गायब होने का पता अगर किशोर को चल गया तो हम दोनों की खैर नहीं।
मुझे कुछ नहीं सुनना, मेरे पांच लाख रुपए दो और मेरा हिसाब करो।
ठीक है, मैं पैसे दे दूंगी, थोड़ा वक्त दो। सुधा फोन रख देती है तभी।
क्या तुमने मानसी को गुंडे के हाथ बेच दिया? सुधा, तुमने कितनी नीच हरकत की है। बेचारी बिन मां बाप की अनाथ बच्ची को तुमने बेच दिया। सुधा, तुम एक औरत और एक मां कहलाने के लायक नहीं हो। कहां रहता है वो गुंडा? मेरे साथ चलो, अभी बताओ उसका पता।
किशोर सुधा को थप्पड़ मारता है और कल्लू गुंडे के घर पहुंचता है।
बता बता मेरी भतीजी मानसी कहाँ है? बता बता वरना मैं तेरा खून पी जाऊँगा, बता, ये ले। आ, मुझे मत मारो, आ, मुझे नहीं पता तुम्हारी भतीजी कहाँ है। तू ऐसे नहीं मानेगा, पुलिस के सामने सब ज़ुबान खुल जाएगी तेरी। ये ले।
किशोर पुलिस को फ़ोन करता है और वो आकर कल्लू से सारी बात पूछते हैं।
किशोर जी, हमारे पास एक अनाथ आश्रम की तरफ़ से एक बच्ची के मिलने की खबर आई हुई है। एक बार वहाँ चलकर देख लेते हैं। कल्लू का अरेस्ट कर लो रे। नमस्ते कौशल्या देवी जी, वो आपने जो बच्ची के मिलने की खबर दी थी।
जी इंस्पेक्टर साहब, मैं अभी बुलाती हूँ। माला, मानसी को ले आओ। चाचा जी।
मानसी, मानसी मेरी बच्ची, मुझे माफ़ कर दे, तेरी ये हालत मेरी वजह से हुई है।
आपको पता भी है मानसी को इन्होंने एक गुंडे के हाथ बेच दिया। आपने एक माँ होकर मासूम बच्ची को किसी गलत हाथ में सिर्फ़ पैसों के लिए बेच दिया, सिर्फ़ इसलिए क्योंकि मानसी अनाथ है, इसके माता पिता नहीं है।
इंस्पेक्टर साहब, आप सुधा को गिरफ़्तार कर लीजिए।
किशोर, मुझे माफ़ कर दो, मेरे से गलती हो गई। चाचा जी, चाची जी को जेल मत भेजो, इन्हें माफ़ कर दो चाचा जी।
देखो सुधा, अपनी आँखें खोल कर देखो, ये बच्ची अभी भी तुम्हारे बारे में सोच रही है। कौशल्या जी, अगर आज आप ना होती तो मानसी का क्या होता। कौशल्या जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
किशोर जी, अनाथ बच्चों की सहायता के लिए मैं सदा तैयार हूँ, इसलिए ही इस अनाथ आश्रम में हर मजबूर बच्चे को सहायता मिलती है। मानसी बिटिया, अपने चाचा के साथ घर जाओ। किशोर जी, मानसी आपकी ज़िम्मेदारी है, इसका ध्यान रखिएगा। मानसी, मुझे माफ़ कर दो बिटिया, मैं अब कभी तुम्हें माँ की कमी महसूस नहीं होने दूँगी। मानसी खुशी खुशी अपने चाचा चाची के साथ घर चली जाती है। कौशल्या देवी की वजह से आज मानसी सही सलामत अपने घर वापस पहुँच गई थी।
Thanks for watching.